जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है झिलमिल और आज का हमारा टॉपिक है Tech Sagar के बारे में। शुरुआत करने से पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि मेरे को अनअकैडमी पे और जीमेल पे मैसेजेस आ रहे हैं कि मैं रोज़ वीडियोस क्यों नहीं डालती हूँ, रेगुलर क्यों नहीं हूँ। सेकेंड थिंग, मुझे मैसेजेस आ रहे हैं on social media platforms also कि अराउंड तीन चार दिन से कंटिन्यूसली आ रहे हैं कि किस तरह से पढ़ना चाहिए, रिवाइज़ किस तरह से करना चाहिए। तो तो फर्स्ट थिंग इज़ मैं वीडियोस रेगुलर क्यों नहीं डालती हूँ, क्योंकि मैं भी आप लोगों की तरह एक एस्पिरेंट ही हूँ, मैं कोई मेंटोर वगैरह नहीं हूँ। तो वीडियोस बनाना मेरा हॉबी है, it's not a part of my profession. Professionally I am working in F C I, तो मेरा रिसर्च लाइन में ही है, this is not my profession, ये मेरा हॉबी है। तो इसीलिए मेरे को भी टाइम नहीं मिलता है, पंद्रह सोलह घंटे पढ़ना पड़ता है, उसके ऊपर से जितना हो सके तो मैं वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ, इसीलिए लेट हो जाता है। तो सेकेंड थिंग कि किस तरह से एडवाइस देना चाहिए, तो I am not the right person to approach for. अगर आपको एडवाइस लेना है कि किस तरह से पढ़ना चाहिए, हाँ, बीइंग एन एस्पिरेंट, एस्पिरेंट के मोड से मैं बता सकती हूँ कि आपको मैं किस तरह से पढ़ रही हूँ, बट आपको किस तरह से पढ़ना चाहिए, I am not the right person to approach for. अगर मेरी मानिए तो I have taken advice and notes from doctor Artika Artika Shukla ma'am, जिनको मैं अपना आइडल मानती हूँ, उनसे मैं बात भी कर चुकी हूँ and she is a gem of a person. And Ira Singhal ma'am, जो कि जिनका एक ब्लॉग भी है और वो हर स्टूडेंट की क्वेरी को रिप्लाई करती है, एंड पर्सनली भी अगर आप उनसे बात करो, इंटरेक्ट करो तो वो रिप्लाई करती है। She is also very good. तो उन दोनों के साथ मैं टच में हूँ। तो मैं उनसे अगर मुझे कुछ भी पूछना होता है कि किस तरह से पढ़ना होता है, बजट को किस तरह से, इकोनॉमिक सर्वे को किस तरह से पढ़ना होता है, उसके बाद जो मेंस रिलेटेड टॉपिक्स है उसमें आंसर्स किस तरह से लिखने होते हैं, तो they I think they are the right person to approach for, क्योंकि उनका निकल चुका है, मेरा निकला ही नहीं है, मैं आपको क्या ही एडवाइस दूंगी। तो अब मैं बोलने को बोल सकती हूँ इस तरह से पढ़ो, ये पढ़ो, वो पढ़ो, लेकिन this is not logical and this is not good enough कि मैं आपको एडवाइस दूँ। I am not capable to कि मैं आपको एडवाइस दे सकूँ। तो इसीलिए अगर आपको जेन्युइन एडवाइस सीक करना है तो you can approach for them who has really cleared. अगर मैं यहाँ पे बैठ के बोलूँ कि बॉर्डर में सोल्जर्स, हमारे देश के सोल्जर को इस तरह से मारना चाहिए था तब दुश्मन देश का मर जाता, ऐसे बोलने को तो मैं भी बोल सकती हूँ, लेकिन नहीं होता ना। जो लोग वहाँ पे खड़े रहते हैं उनको पता होता है कि सिचुएशन क्या होती है। Same goes with the aspirants as well, जिनका निकला हुआ है they can comment on it कि किस तरह का एग्ज़ाम होता है, किस तरह का पैटर्न होता है। तो आपको अगर पूछना है तो you can approach for them, otherwise it's your call, you can take choose anyone as your motivator और what ever, तो it's your call, but I am not the right person and I am not, मैं नहीं देती हूँ इस तरह का कोई advice. So let's moving on to the topic again. So today's topic is Tech Sagar.
सो, ये न्यूज़ में इसीलिए था क्योंकि national cyber security coordinators office ने in partnership with data security council of India DSCI ये टर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये क्या है क्यों है इसके ऊपर क्वेश्चंस आने की संभावनाएँ हैं। तो ये दोनों ने मिलके Tech Sagar जो कि एक ऑनलाइन पोर्टल है उसको लॉन्च किया है to boost up the technological capability of India. तो फर्स्ट क्वेश्चन is कि Tech Sagar किसने लॉन्च किया? Tech Sagar लॉन्च किया था national cyber security coordinators office in association with data security council of India. और Tech Sagar क्या है? Tech Sagar ये एक ऑनलाइन पोर्टल है जहाँ पे आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेके हर तरह की ऑनलाइन टूल्स जो है वो एक्सेसिबल होंगे। ये इसकी कैटेगरीज हैं, तो थोड़ा सा ब्लर्ड हो गया है। आप Tech Sagar के जो वेबसाइट है वो आप देख के ढूंढ सकते हो वहाँ पे कि इसकी क्या-क्या कैटेगरीज हैं। तो बहुत सारी कैटेगरीज हैं, लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, उसके बाद इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, तो ये सारी बहुत सारी कैटेगरीज हैं जो आपको वहाँ पे एक्सेस करने को मिलेंगी। It provides actionable insights about capabilities of the Indian industry, academia and research across 25 technological areas like Internet of Things, artificial intelligence, etc. तो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में हमारी इंडियन इंडस्ट्रीज़ ने किस तरह का रिसर्च किया है, किस तरह का इनोवेशन डेवलपमेंट किया है, ये सब कुछ आपको मतलब यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे 25 क्षेत्र दिए गए हैं, for example artificial intelligence, internet of things, इस तरह के 25 जो कैटेगरीज है वहाँ पे हमारे देश के लोगों ने किस हद तक रिसर्च किया है वो आपको एक्सेस करने को मिलेगा। Tech Sagar will facilitate new opportunities for business and academia to collaborate, connect and innovate in the future. यहाँ पे बहुत जो प्राइवेट फर्म्स है उनको भी कोलैबोरेट करने का मौका मिलेगा। जैसे मोदी जी बोल रहे हैं आत्मनिर्भर बनो, आत्मनिर्भर बनो, इस तरह से डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो रिसर्च, रिसर्च फेलोज हो गया या फिर प्राइवेट फर्म्स हो गया, वो Tech Sagar के ज़रिए अपना जो हुनर है वो प्रस्तुत कर सकते हैं। नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर, तो अब Tech Sagar के दो मतलब फोर फादर्स यानी कि national secure cyber security coordinator और data security council of India, इन दोनों के बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर क्या है? In 2014 the Prime Minister's Office created the position of the National Cyber Security Coordinator. The National Cyber Security Office coordinates with different agencies at the national level for cyber security matters. जैसे कि आपको पता है कि हाल ही में साइबर सिक्योरिटी, साइबर क्राइम का जो इशू है वो बहुत ज़्यादा भयानक हो गया है। साइबर बुलिंग हो गया है, साइबर हरासमेंट हो गया है, बहुत ज़्यादा इश्यूज हो गए साइबर रिलेटेड। तो साइबर रिलेटेड इश्यूज़ को मॉनिटर करने के लिए या फिर साइबर सिक्योरिटी को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने के लिए यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस है उन्होंने क्रिएट किया एक position of national cyber security coordinator. उनके अंदर एक ऑफिस, जैसे प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस होता है वैसे ही साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर का ऑफिस होता है। उनकी एक टीम होती है जो साइबर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करती है और साइबर बुलिंग इस तरह के जो केसेस होती है उसको कंट्रोल करने में मदद करती है। Now moving on to the second agency, that is Data Security Council of India, DSCI. इसके ऊपर क्वेश्चंस आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। DSCI is a not-for-profit premier industry body on data protection in India, set up by NASSCOM, committed to making cyberspace safe, secure and trusted by establishing best practices, standards and initiatives in cybersecurity and privacy. ये जो है DSCI, this is not for profit agency industry which is set up by NASSCOM. तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन आ सकता है क्या DSCI government of India द्वारा बनाया गया है, तो आंसर is नहीं, it is set up by NASSCOM. Data Security Council of India is a not for profit organization which is set up by NASSCOM and it also deals with the cyber security related issues and prevents cyber crime. अब बात करते हैं नासकॉम के बारे में। NASSCOM is a not-profit organization that was set up in 1988. NASSCOM is a not-for-profit trade body and chamber of commerce of the tech industry in India and comprises over 2,800 member companies including both India and multinational organizations that have a presence in India. यहाँ पे नासकॉम क्या है? नासकॉम सबसे पहला कि ये नॉट फॉर प्रॉफिट बॉडी है and chamber of commerce of tech industries. यहाँ पे chamber of commerce for tech industries मतलब जो टेक रिलेटेड चीज़ें हैं जैसे आई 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 I T, उसके बाद आई टी आई, जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियर, सॉफ्टवेयर कंपनीज जो हैं वो लोग अपना जो है नॉलेज हो गया वो सब नासकॉम के ज़रिए ट्रेड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं नासकॉम के ज़रिए। तो सबसे पहला question, it is a not for profit industry organisation और नासकॉम के अंदर ही है data security council of India. तो ये हमारे वीडियो का एंड। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ नए लेक्चर्स के साथ। Thank you.